Stammering को लेकर लोगों के मन में एक बहुत ही बड़ा मिथ है और वो है कि Stammering कभी ठीक नहीं हो सकती। पर आज मैं आपके सामने एक ऐसा शख्स से मिलवाने वाला हूँ जिन्होंने इस मिथ को तोड़कर कामयाबी का बहुत ही बड़ा सक्सेस का मुकाम को हासिल किए हैं और कोई और नहीं, वो शख्स Forbes business icon, Times man of the year, chief minister awarded, corporate trainer and motivational speaker mister Bhavin Shah. So please welcome sir and thank you so much sir, आपने अपना कीमती टाइम निकाला और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था आपसे बातें करने के लिए।
Thank you. Thank you so much Wasim ji, thank you so much, thank you.
कुछ दिन पहले आपका एक बुक्स में पढ़ रहा था, अचीव व्हाट यू वांट।
हाँ जी।
इस बुक्स में मैंने एक चीज़ देखा कि आप भी Stammering करते थे बचपन से, तो उससे मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था कि एक बार मिलेंगे ज़रूर।
हाँ जी, एब्सोल्युटली।
तो कोलकाता से मैं आया आपसे मिलने के लिए और मैंने आपका वेबसाइट में भी देखा है कि पिछले पंद्रह सालों में आपने छः लाख से भी ज़्यादा लोगों को ट्रेन किया है, चार सौ पचास से भी ज़्यादा बड़ी बड़ी कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कंपनी को आप ट्रेन करते हैं और हज़ार से भी ज़्यादा ट्रेनर्स को आपने लॉन्च किया है।
स्वागत है। <laughs> हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो मुझे ऐसा लगा कि Stammering वाली लाइफ से यहाँ तक सफ़र करना, मतलब ये इम्पॉसिबल से पॉसिबल आपने बनाया है।
हम्म हम्म।
तो मुझे लगा कि एक बार आपसे मिलूँ, तो आज आपसे मिलकर बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो कुछ सवाल है आपसे Stammering को लेकर, क्योंकि इंडिया में एक से डेढ़ करोड़ लोगों को Stammering की प्रॉब्लम है।
Thank you. ट्रू.
तो मुझे ऐसा लगा कि क्योंकि उन लोगों को सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है, लोग भटक रहे हैं, लोगों को लगता है कि क्या ऐसा करें कि Stammering सही हो जाए, या वो ये सर्च करते हैं कि ऐसा कोई है जिन्होंने इस प्रॉब्लम को सही किया हो।
एब्सोल्युटली.
तो आपको लगा देख के कि ये तो बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल है, तो उन लोगों के सामने लेके आना चाहिए।
Thank you, thank you, thank you.
तो सर कुछ सवाल है जो मैं आपसे आपसे पूछना चाहूँगा, जो अक्सर लोग पूछते हैं Stammering को लेकर।
Please, please. हाँ जी। हम्म हम्म।
तो वो सवाल है सर, सबसे पहले तो मैं मेरे तरफ से आपसे पूछना चाहूँगा कि आपको कितने Stammering थी और कब से थी और उस सिचुएशन को आपने किस तरीके से देखा और कैसे आपने उसको फेस किया।
तो जैसे आ, मैं बताता हूँ मेरे प्रोग्राम में कि जैसे हर पीढ़ी अपनी नेक्स्ट पीढ़ी को, नेक्स्ट जनरेशन को कुछ ना कुछ देती है, तो वैसे ही हमारी भी जनरेशन में या पीढ़ी में कहीं ना कहीं कुछ लोगों को हमारी जनरेशन में जेनेटिकली थोड़े बहुत Stammering के इश्यूज थे, बट जब वो इशू मेरे तक पहुँचा तो वो Stammering का इशू काफ़ी ज़्यादा था। मतलब मुझे अपना नाम बोलने में भी पंद्रह से बीस सेकंड लगता था। एक समय पे मेरा Stammering का हालत उतना उतना ज़्यादा था। और मुझे आज भी याद है कि वो Stammering चैलेंजेस की वजह से कहीं ना कहीं हमें काफ़ी सारे पर्सनल प्रॉब्लम्स भी झेलने पड़ते हैं एज अ इंडिविजुअल। सो मैंने डेफिनेटली बहुत कह सकते हैं पंद्रह बीस सेकंड वाली Stammering तो बहुत हैवी वाली होती है। सो आप मुझे बोलिए तो हाई स्टेज का Stammering वसीम जी मुझे रहा है और बचपन से रहा है, और वो मैंने सत्रह साल तक, मतलब मेरी जब एज बॉर्न हुआ और तब से सत्रह साल की एज तक मैंने वो फेस किया Stammering प्रॉब्लम।
चलिए, बहुत बढ़िया सर। तो सर एक सवाल है जो अक्सर लोग पूछते हैं कि क्या Stammering सच में सही हो सकती है?
हाँ जी, मैं तो एक चीज बोलूंगा कि जहां चमत्कार है वहां नमस्कार है। अगर मैं ठीक कर सकता हूं और मैं बहुत लोगों को गाइड करता हूं, और आप भी Stammering care foundation रन करते हैं, आप भी काफी लोगों को ट्रेन कर चुके हैं Stammering को ठीक करने के लिए, तो एब्सोल्युटली अगर सचिन तेंदुलकर ने 200 रन लगाया है तो फिर कोई भी 200 रन लगा सकता है, चाहे वीरेंद्र सहवाग हो, रोहित शर्मा हो या कोई भी देश का कोई भी प्लेयर हो।
बिल्कुल।
अगर किसी एक इंसान ने Stammering को ठीक किया है तो कोई भी इंसान ठीक कर सकता है। तो सवाल मुझे लगता है ये नहीं है कि Stammering ठीक हो सकता है कि नहीं, सवाल यह है कि आप ठीक करना चाहते हो।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली,
अगर ठीक करना चाहते हो तो जवाब मिलना शुरू हो जाएगा। जिसने हार मान ली है और जो एक्सेप्ट करके बैठ गया कि ठीक नहीं होगा तो उसका कुछ नहीं होने वाला। तो ये सवाल ये है कि क्या ठीक करने की प्यास अभी भी आपके अंदर है? और मुझे लगता है कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हो मतलब प्यास है, सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो, तभी तो आप ये वीडियो देख रहे हो, है ना। तो सबसे बड़ा चीज है कि उस, उसको ठीक करने के लिए क्या अभी भी आप मेहनत करना चाहते हो?
बिल्कुल बिल्कुल,
अगर हाँ तो वो ठीक हो सकता है।
एब्सोल्युटली, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया आपने बताया। और अगर वो ठीक करना चाहते हैं, Stammering को अगर सही करना चाहते हैं, तो उनका माइंडसेट कैसा होना चाहिए, क्या होना चाहिए माइंडसेट?
हाँ जी, देखिए Stammering जब होता है तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम हम ये सोचते हैं कि और मैं कुछ भी बोलूंगा तो लोग क्या सोचेंगे, ये कॉमन है जो आप सब भी उस पर एग्री करेंगे। दूसरा ये है कि हम इंट्रोवर्ट हो जाते हैं, लोगों से कम बात करते हैं, सोशली कम एंगेज हो जाते हैं। बट मैं ये मानता हूं कि अगर मुझे Stammering प्रॉब्लम नहीं होता तो मैं शायद इस लेवल की सक्सेस नहीं हासिल कर पाता। मुझे लगता है कि अगर आपको Stammering मिली है आपकी जिंदगी में तो आप, आप ब्लेसिंग के साथ पैदा हुए हो। मैं इसको ब्लेसिंग मानता हूं बिकॉज अगर आपकी जिंदगी में चैलेंजेस हैं तो ही आप बहुत बड़े हीरो बन सकते हैं।
एब्सोल्युटली,
अगर आपको चैलेंजेस मिला है उसको ओवरकम करके आप खुद की जिंदगी का हीरो बनने का आपको मौका मिला है। तो Stammering प्रॉब्लम के कुछ पैटर्न्स मैंने देखे हैं कि ओवर थिंकिंग बहुत करते हैं, इसकी वजह से वो ठीक से नहीं बोल पाते। काफी बार Stammering इसीलिए भी रह जाता है बिकॉज कहीं ना कहीं Stammering को वो उस लेवल तक का डर समझते हैं, फोबिया समझते हैं, उस लेवल का रोग समझते हैं कि उनको लगता है कि मेरे साथ कुछ हो गया है, अब मुझे मेरा ठीक नहीं हो सकता। ये सब नेगेटिविटी को निकाल के अगर आप नया थॉट प्रोसेस लेना शुरुआत करोगे ना, तो आपको कहीं ना कहीं Stammering के सॉल्यूशंस दिखना शुरू करेंगे। सही बात बोल रहा हूं? मुझे ये भी पता है कि नेक्स्ट आप सवाल क्या पूछोगे कि चलो अब आपने बोल ही दिया है कि सॉल्यूशन है, तो सर अब बता भी दीजिए कि सॉल्यूशन क्या है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल्कुल
शायद यही सवाल है आपका नेक्स्ट।
सही, बिल्कुल बिल्कुल। लोगों का ये मतलब ये सवाल होता है कि मैंने बहुत सारे डॉक्टर को दिखाया, ठीक नहीं हो पा रहे, लेकिन तो फिर एग्जैक्टली सॉल्यूशन क्या है, क्या करना चाहिए इसके लिए?
हाँ जी, देखिए डॉक्टर को मैंने भी दिखाया, पांच से साठ परसेंट मेरा, फाइव टू सेवन परसेंट मेरा इंप्रूवमेंट हो पाया था डॉक्टर से।
मैं डॉक्टर को कोई भी जगह पे ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि उनकी वजह से मेरा इंप्रूव नहीं हो पाया, बिकॉज डॉक्टर की दवाई भी तब तक काम नहीं करेगी जब तक आपको उस प्रोसेस में विश्वास नहीं है, जब तक आपको उनकी दवाई में विश्वास नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपको इमीडिएटली या एज सुन एज पॉसिबल अगर उसको ठीक करना है तो सबसे पहले आपको एक चीज समझना पड़ेगा कि कम्युनिकेशन जो है वो आपका यहां से ड्राइव होता है। अगर आपको लगता है कि आप यहां से बोलते हैं तो आपकी सबसे बड़े अंधविश्वास है, ये सबसे बड़ा मिथ है।
बिल्कुल
अगर आपको लगता है कि आप इंसान जो होता है वो यहां से बोलता है तो सबसे गलत बात है। इंसान जो है बोलता यहां से है।
सही बात।
अगर आपका जो ट्रिगर पॉइंट है उसको अगर आपने महारत हासिल कर ली, मतलब उस पर विजय पा ली, अगर उस पर आपका कंट्रोल हो गया तो आप काफी सारी चीजों को आसानी से मैनेज कर पाओगे। एग्जाम्पल, कोई भी एक इंसान एक मिनट में 140 से 150 वर्ड्स बोल सकता है। कोई भी एक इंसान 140 से 150 पर मिनट वर्ड बोलता है। Stammering प्रॉब्लम जिनके साथ होता है, प्रॉब्लम क्या होती है कि वो काफी बार इतना फास्ट बोलने की कोशिश करते हैं कि उसकी वजह से उनका Stammering का प्रॉब्लम कभी ठीक नहीं हो पाता। सबसे पहला मैंने काम करना शुरू किया कि मैंने अपनी बोलने की स्पीड कम किया। आप अभी भी देख रहे हैं वो प्रैक्टिस मैं सालों से करता हूं। मैं अपने सेंटेंसेस को शांति से बोलता हूं। आज हालांकि Stammering प्रॉब्लम नहीं है, बट मेरी वो आदत पड़ चुकी है, मैंने अपनी स्पीड कम करी। मैंने देखा मैं बहुत फास्ट बोल रहा हूं, तब मैं स्टैमर कर रहा हूं। सेकेंड चीज, मैं कुछ शब्दों पे ज्यादा स्टैमर करता हूं। जैसे कि एग्जाम्पल, एग्जाम्पल दे रहा हूं, सबका सेम नहीं हो सकता। मान लीजिए कि मेरे को एक शब्द बोलना आ गया कैरिज्मेटिक, तो किसी लोगों को कैरिज्मेटिक बोलने में Stammering होती है, क ऐसे शब्दों में Stammering हो जाती है। किसी को ट बोलना है टेक्निकल, तो वहां Stammering. तो आपको पैटर्न पकड़नी पड़ेगी कि आपको Stammering कौन से शब्दों में हो रही है और आपको क्या काम करना है। जब भी वैसे शब्द आपको बोलने आए, एकदम शांति से और प्यार से, कॉन्फिडेंस के साथ, ओवर थिंकिंग को निकाल के आपको ट्राई करना है बोलने का। तो स्टार्टिंग में क्या होगा, कैरिज्मेटिक ऐसा होगा स्टार्टिंग में। आपको पता है कि आपको यहां पे स्टैमर हो रहा है, टेक अ पॉज एंड थोड़ा शांति से बोलिए। उसमें आपको म्यूजिकलिटी चेंज करनी पड़ेगी, मॉड्यूलेशन चेंज करने पड़ेंगे।
मॉड्यूलेशन,
आप खुद को बेवकूफ बनाओ। आप देखिए कि आप स्टैमर तब करते हो जब आप बोलते हो। अगर आपका Stammering सच में एग्जिस्ट करता है तो आप गाना कैसे ठीक से गा पा रहे हो, मुझे ये बताओ।
बिल्कुल बिल्कुल
अगर आप बोलते हो कि आपका Stammering असली है तो फिर आपका गाने में कहां Stammering हो रहा है? एग्री करते हो वसीम जी?
सही बात, बिल्कुल एग्री करता हूँ।
मैंने आज तक दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं देखा है जिसका गाने में Stammering हो रहा हो, क्योंकि आप वही चीज बोल रहे हो बोल रहे हो जो सालों से आप बोल रहे हो, तो आपको Stammering हो रही है।
सही बात है।
टोनालिटी चेंज करिए, म्यूजिकलिटी चेंज करिए, पॉजेस चेंज करिए, वॉइस मॉड्यूलेशन चेंज करिए, आपके बोलने में म्यूजिकलिटी लाइए भाई, आराम से आपकी Stammering प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं आप।
तो जैसे मैं अभी बोल रहा हूं, क्या लगता है पहले मैं ऐसे बोलता होगा? पहले मैं कैसा बोलता था? सर मेरा नाम Bhavin Shah है, मैं बहुत बड़े सपने रखता हूं। मैंने उसको चेंज किया, अपनी एनर्जी में काम किया, अपनी म्यूजिकलिटी पे काम किया, मैंने पॉजेस पे काम किया, मैंने अपनी जिंदगी में म्यूजिक लाया। सो, मैं समझता हूं कि जहां आप चीजों को बदलाव लाते हो, आपकी चीजें ऑटोमेटिक ठीक हो जाती है।
सही बात।
सही बात है वसीम जी, क्या आप मेरी बात से एग्री करते हैं?
Absolute एब्सोल्युटली सर, एब्सोल्युटली एग्री करता हूँ।
सो, ये सॉल्यूशन है। एंड लास्ट मैं बताना चाहूंगा कि अगर आपको Stammering की सबसे बड़ी टेक्निक अगर ढूंढनी है तो वो है प्रैक्टिस। अगर आपको लगता है कि खाली ये इंटर, ये इंटरव्यू देखने से, टॉक शो देखने से, Bhavin Shah से या वसीम से इंस्पायर होने से अगर आपका चीजें ठीक हो जाएगा, तो दुनिया में ऐसा कोई भी चीज नहीं बना है कि रातों रात आपको मिरेकल दे सकता है।
सही बात।
प्रैक्टिस मैंने छह महीना करी, जब मैं इस कॉन्सेप्ट को समझा, जब मैंने इस रियलिटी को समझा, मैंने छह महीना प्रैक्टिस करी इस चीज के ऊपर लगातार, क्योंकि कुछ टाइम प्रैक्टिस करने के बाद वापस वो शुरू हो जाता है। मैंने उस चीजों को तब तक नहीं छोड़ा जब तक मैं अच्छा बोलना शुरू नहीं कर दिया। तो लोग जो है बीच में क्विट कर देते हैं, थोड़ा ठीक हो गया उसको छोड़ देते हैं प्रैक्टिस।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। यही चीज़ होती है कि मैं जब लोगों को ट्रेन करता हूँ तो लोग मतलब स्टार्टिंग में उनका जो motivation होता है वो बहुत ज़्यादा होता है कि चलो हमने स्टार्ट किया, लेकिन कुछ मंथ जब हो जाता है, एक महीना डेढ़ महीना, तो अपने काम में बिजी होने लगते हैं, अपने पढ़ाई में या और भी जो काम है उसमें बिजी हो जाते हैं और वो एक्सक्यूज़ देने लगते हैं खुद को।
हाँ, इंप्रूवमेंट अच्छा भी होता है, motivation भी जाता है। एब्सोल्युटली,
तो एक्सपेक्टेशन को उनको रखना चाहिए कि हमें छः महीना अपने आप को देना पड़ेगा उस हिसाब
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। और देखिए, कोई भी चीज रातों रात ठीक नहीं होती। अगर आपको परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए तो आपको छह महीना मिनिमम देना पड़ेगा।
बिल्कुल।
अगर आप टेम्पररी सॉल्यूशन में काम कर रहे हो तो भाई साहब सॉरी, आप आलसी इंसान हो, आप एक्सक्यूजेस देने में मानते हो, आप एक्शन टेकर नहीं है। अगर आपको मेरा इंटरव्यू देख के बाद बुरी लग रही है तो मैं सच बोल रहा हूं।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
अगर आपको बुरा लग रहा है तो मेरी बात सच है कि अगर आप एक्शन टेकर नहीं है, अगर आप कह सकते कंफर्ट जोन में है, तो भगवान भी अगर ऊपर से आ जाएगा तो आपको कोई कोई सपोर्ट नहीं कर पाएगा।
सही बात।
मुझे लगता है सत्रह साल तक मैं आलसी रहा, बट जब मैंने डिसीजन लिया कि मुझे कंफर्ट जोन से बाहर निकल के एक्शन लेना है, तब मेरी चीजें ठीक होना शुरू हो गई। जब एक्शन लेना शुरू करोगे, जब से एक्शन टेकर बनोगे, तब से आप आपकी जिंदगी में बदलाव आना शुरू हो जाएंगे। राइट वसीम जी?
बिल्कुल सर, बिल्कुल। सच में आपने जो बताया, मतलब जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि लोगों को एग्जैक्टली चीज़ें पता हो, आपने वो चीज़ बताया, बहुत बहुत थैंक यू सर.
Thank you, thank you, thank you,
और एक सवाल मैं और लास्ट करना चाहूँगा जो लोग अक्सर पूछते हैं और लोगों के मन में ये है, ये रियलिटी है, वो ये है, आप भी रिलेट कर पा रहे होंगे इस इस क्वेश्चन से जब मैं आपसे पूछूंगा।
please. हाँ जी।
लोग मजाक उड़ाते हैं जब बोलते हैं, इसलिए डर लगता है कि कहीं अ, लोग कहीं मजाक ना उड़ाएं, इसलिए हम अपने आप को लोगों के सामने एक्सप्रेस करना नहीं चाहते।
हम्म हम्म सही बात है, सही बात। और ये ये मैंने भी अपनी जिंदगी में काफी झेला है और मुझे लगता है कि मैं उसको सोर्स ऑफ मोटिवेशन लेने लगा।
अगर मेरी जिंदगी में एक मोमेंट तक मैंने उसमें बहुत फियर था, एक मोमेंट तक मैं उससे डीमोटिवेट होता था, बट एक मोमेंट के बाद मुझे रियलाइज हुआ सत्रह साल की एज के बाद कि ये जो भी लोग आपका मजाक उड़ा रहे हैं वो शायद एक दिन आपके लिए ताली बजाएंगे।
क्या बात।
अगर आपने उस, उनको रिजल्ट के साथ प्रूव किया, नहीं कि बोल के मजाक उड़ा रहे हैं तो जवाब में क्या मजाक उड़ाओगे उनका? नहीं, जवाब में इतना अच्छा स्पीच बनाओ, जवाब, जवाब में आपका कम्युनिकेशन स्किल इतना शानदार रेडी करो, आपका कम्युनिकेशन के स्किल इतना अच्छा डेवलप करो कि कहीं ना कहीं आप उस चीज के महारथी बन जाओ। मैं एग्जांपल देता हूं, लोगों ने मेरा बहुत मजाक उड़ाया सत्रह साल तक। मैंने, मैंने डिसाइड किया कि मेरी कंडीशन फैमिली की अच्छी नहीं थी और मुझे घर से बोल दिया गया था कि अगर आपको कॉलेज में फर्स्ट सेमेस्टर के बाद करना है तो खुद की पैसों की फीस खुद ही निकालनी पड़ेगी, आपको खुद खर्चा निकालना पड़ेगा। मैंने एक कनाडा बेस्ड कंपनी थी, वहां की मैंने फ्रेंचाइज ली इंडिया में, बाईस फ्रेंडों से पैसा उधार लेके मैंने कॉन्फिडेंस के साथ सबसे, सबके अगेंस्ट जाके मैंने काम करना शुरू किया था। वसीम जी, लोगों ने बहुत मजाक उड़ाया। साढ़े बीस साल की एज में मैंने अपनी जिंदगी की सबसे पहली गाड़ी परचेस करी थी, Maruti Suzuki Swift Dzire. College के जब मैं सेवन सेमेस्टर में था, मैं महीने के चार लाख रुपए कमाता था। जो भी लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे सबने मेरे को अप्रिशिएट करना शुरू किया और आज भी वो मेरे अच्छे दोस्त हैं और वो आज भी मुझे याद करते हैं कि भाविन तेरे जैसा इंसान नहीं देखा, बिकॉज तूने प्रूव करके दिखाया। इस दुनिया में उस इंसान का महत्व है, उस इंसान का रिस्पेक्ट है जो प्रूव करके दिखाता है। उस इंसान का कोई रिस्पेक्ट नहीं है जो खाली सामने वाले को झगड़ा करता है, बोल के निकल जाता है। अगर आपको लोग मजाक उड़ा रहे हैं, अगर आपके साथ लोग मतलब कुछ ऐसा बोल रहे हैं जो आपको हर्ट हो रहा है, उसको ठीक करके जवाब दे दीजिए। अगर ठीक करके जवाब देने की हिम्मत है तो आइए साथ में, अगर ठीक करके जवाब देने की हिम्मत नहीं है तो भाई साहब आपकी पूरी जिंदगी वैसे रहने वाली है। जब ये रियलिटी मुझे सत्रह साल की एज में एक एयरफोर्स ऑफिसर ने समझाई थी, उस दिन मेरा लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन आना शुरू हुआ था। उसके बाद तो आपको पता है इकतीस साल की मेरी आज एज है, चार सौ पचास से भी बड़े कॉर्पोरेट प्रीमियम क्लाइंट से अस्सी कंट्रीज में हम काम करते हैं। uh, काफी प्रीमियम लेवल पे हम लोग uh, हमारी ऑर्गेनाइजेशन रन करते हैं। I am founder director of I am possible training solutions and कहीं ना कहीं इकतीस साल की एज में सेवेंटी लाख रुपीस की बीएमडब्ल्यू जब मैं चलाता हूं, मुझे मेरे जब पुराने दिन याद आते हैं कि उस एज में लोग मेरे कैसे मजाक उड़ाया करता था, और मैं उस दिन को आज इतना हंसी मजाक से लेता हूं। और मुझे लगता है कि ये दिन मेरी जिंदगी में जरूरी थे, बिकॉज अगर ये दिन मेरी जिंदगी में नहीं होते ना वसीम जी, तो मैं शायद आपके सामने नहीं बैठा होता, शायद आप मेरा इंटरव्यू नहीं ले रहे होते और शायद आप मुझे सुनते नहीं।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली,
सो ये होना जरूरी है, ये होना ही था। और अगर आपके साथ जिंदगी में चैलेंजेस है, परेशानी है, तो मुझे लगता है कि जिंदगी में आपको आगे बढ़ाने के लिए आई है, नहीं कि आपको जिंदगी में पीछे हटाने के लिए। यस वसीम जी,
बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने जो बताया, सच में जो लोग सुन रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, इतना तो मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ कि उनका जो जवाब है और वो जो फील कर रहे हैं, जो फेस कर रहे हैं, उनका जवाब उनको मिल गया होगा।
thank you. हाँ जी, एब्सोल्युटली
अब एक्शन टेकर अगर वो है तो फिर तो उनकी Stammering बिल्कुल ठीक होगी, और अगर एक्शन टेकर नहीं है फिर तो कहीं पे भी कुछ नहीं होने वाला।
मुझे लगता है वसीम जी, अगर कोई भी इंसान ने अगर स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ये पूरा वीडियो देखा है ना, मतलब वो जरूर एक्शन लेना चाहते हैं, बट शायद एक दो तीन रीजन है जो आपको रोक रहे हैं। शायद आप टाइम नहीं निकाल पा रहे हो, शायद उसके ऊपर आपकी ठीक करने की प्रायोरिटी नहीं है, या फिर शायद आपकी जिंदगी में कोई ऐसी थप्पड़ नहीं लगाई है किसी ने कि जिसकी वजह से आपको मन हो उसको ठीक करने का। सत्रह साल की एज में जब फैमिली ने बोल दिया था कि अगर आपको आगे पढ़ाई करनी है तो आपको खुद, खुद का पैसा खुद निकालना पड़ेगा, आपका आगे का एजुकेशन हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा थप्पड़ था कि उसको ठीक करना है तो मुझे अपने आप पे काम करना पड़ेगा।
क्या
दोस्त, हमेशा थप्पड़ का वेट मत करिए, बिकॉज थप्पड़ कभी भी ऊपर वाला लगा सकता है। हमेशा जिंदगी सेम नहीं रहने वाली। अगर आपको सबसे मुश्किल समय में रहना है, अपने ऊपर सेल्फ डिपेंडेंट रहना है और वो कामयाबी पानी है जो कामयाबी शायद आप ड्रीम करते हैं, अचीव करना चाहते हैं, जो मैंने अपनी अचीव व्हाट यू वांट किताब में लिखा हुआ है, अगर वो कामयाबी पाना अगर आप चाहते हैं तो सबसे बड़ा चीज ये है आपको कम्युनिकेशन में मास्टरी लानी पड़ेगी। आप बहुत शानदार प्रोग्राम रन करते हैं वसीम जी, मैंने सुना है कम्युनिकेशन मास्टरी नाम का पूरा वर्कशॉप रन करते हैं। मैं आपको रेकमेंड करूंगा, 600 से ज्यादा लोगों को वसीम जी Stammering से ठीक कर चुके हैं, कम्युनिकेशन में काफी अच्छे मास्टर हैं ये।
बिल्कुल सर,
आपको ऐसे प्रोग्राम जुड़ने चाहिए, आपको ऐसे, ऐसे मेंटोर के साथ जुड़ना चाहिए जो आपके साथ काम करने को तैयार है। अगर आप कम्युनिकेशन में मास्टर नहीं बनेंगे तो आप आगे की जितनी भी पॉसिबिलिटीज हैं आपके पोटेंशियल के ऊपर, अपॉर्चुनिटीज वो शायद मिस करते जाएंगे। मैं मानता हूं कि मेरी ब्लेसिंग रही कि मुझे, मुझ पे ब्लेसिंग रही कि मुझे अच्छा मेंटोर मिला सत्रह साल की एज में। मेंटोर के बिना आपकी जिंदगी में आगे डायरेक्शन जो है बहुत मुश्किल हो जाता है। एक मेंटोर सही चूज कर लिया, आपकी जिंदगी बड़ी आसान बन जाती है वसीम जी।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। तो उम्मीद करूँगा जितने भी लोग सुन रहे हैं उनको सही, अ, गाइड मिला होगा कि किस तरीके से उनको एक्शन लेना चाहिए, क्या करना चाहिए।
हाँ जी, absolutely,
So once again thank you so much sir from my heart, and आप लोग इसको ज़रूर इम्प्लीमेंट कीजिएगा, अपनी लाइफ में लागू कीजिएगा, रिजल्ट ज़रूर मिलेगा।
thank you so much, thank you,
So thank you, thank you so much last तक वीडियो को देखने के लिए। Thank you.
thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Stammering care foundation को और करें अपने Stammering पब्लिक स्पीकिंग का सपना साकार। Download the app now.